नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ मैं आपका Brain Science के इस प्रोग्राम में जहां आप सीखेंगे भूलना कैसे भूलें और कैसे याद करें Tune of Songs गाने की जैसे मैंने बात की, गाने का एक हिस्सा होता है शब्द, lyrics एक लेखक होता है, एक गीतकार होता है जो गाने के शब्द लिखता है, फिर एक संगीतकार होता है जो उस शब्दों को रूप देता है, धुन देता है आपने अक्सर दिखा हुगा कि कुछ लोग जो स्टेज पर आके परफॉर्म करते हैं गाना गाते हैं कई बार अगर वो गाने के शब्द भूल जाएं तो धुन से काम चला लेते हैं ला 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 अइसे करके वो आगे गाने को बढ़ा लेते हैं यानि धुने जादा याद रहती है तो शब्द हमारे लेफ ब्रिन में गए और गाने की जो धुन है जो ट्यून है वो हमारे राइट ब्रिन में चली जाती है साथ ही साथ अगर ड्राइट ब्रिन ना हो तो दुनिया में गाना नाम संगीत नाम की चीज़ ही नहीं हो सकती क्योंकि हमारा दिमाग समझ ही नहीं पाएगा उसको आईए समझते हैं आकरी टॉपिक है हमारा डेड्रीमिंग आप जितनी भी तरह की उम्मीदे बनाते हैं जितनी भी तरह के सपने देखते हैं आप जो पूरे जोचो खरोश के साथ किसी लक्षे की तरफ बढ़ते हैं या यह सोच के रखते हैं कि काश मेरे पास एक गाड़ी हो मेरे पास एक घर हो मेरे पास एक बहुत अच्छी जॉब ह या मेरा खुद का एक और अच्छा बिजनस हो, काश मैं एक्टर बन जाओ, काश मैं डिरेक्टर बन जाओ या जो भी आपके सपने हैं, वो जितने भी सपने आपने अपने वास्तविक जिन्दगी के लड़िटी से पूरा करता है आज हम एक बेसिक बात को जानेंगे कि हैना इसैं बाति के और रिजल्ट को बढ़ा सकते हैं इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो आप मेरे पीछे देख रहे हैं और वो है C-R-I-S-M-A-S, एक एबरिबेशन है ये, अगर इसको एक साथ बोले तो क्या साउंड आएगा, क्रिस्मस, ये वो क्रिस्मस नहीं है ये तियोहर वाला, ये बेसिक प्रिंसिपल है, लेकिन इसको लेटर्स मिलकर के जो क्रिस्मस बना रहे हैं, उन सब लेटर्स में जो इलाबरेशन है उसका या उसका जो मीनिंग है, वो अपने आप में एक ब्रेंस साइंस प्रिंसिपल है, पढ़ाई को अच्छा बनाने के लिए, लाइफ को अच्छा बनाने के लिए, किन बातों की अक्सर का जाता है, ध्यान से पढ़ो, अगर हम किसी चीज को अच्छी तरह करना चाता है, तो हमें कहा जाता है, फोकस करो, कॉंसेंट्रेट करो, और हमने पाया है कि कॉंसेंट्रेशन हमारे कंट्रोल में नहीं आता है, थोड़ी थोड़ी दिर में हम से दूर चला जाता है किसी बुक को हम पढ़ने की कोज़िश करते हैं पास साथ दस मिनिट बाद ही हमारा ध्यान कहीं हो चला जाता है क्योंकि हमारे दिमाग में बहुत सारे थौट्स है हर पल इस पल उठते, सोते, जाकते, बैठते हर वक्त हमारे मन में, हमारे दिमाग में कुछ नहीं कुछ चलता रहता है हम कुछ नहीं कुछ सोचते रहते है वो disturbing thoughts हम जब किसी चीज़ पर concentrate करना चाते हैं तो बीच-बीच में आ जाते हैं और इसलिए हमारा concentration 100% नहीं हो पाता R for ridiculous thinking I for imagination S for sleep management M for mnemonics A for association S for science of belief आई ये समझते हैं ये क्या है अगर आप concentration को control करना चाते हैं तो आपको इन principles को समझना होगा जो कि आपके brain का ही part है और इने use करना होगा life में जब भी आप concentrate करना चाहें Thank you S for science of belief यानि कि अपने दिमाग पर विश्वास करना हमारा दिमाग बहुत powerful है neurons से मिलके बना है एक हमारे brain में 10,000 करोड neurons होते हैं एक neuron इतना चोटा होता है कि आलपिन के point वाले head पर 1000 आ सकता है बहुत चोटा होता है लेकिन उस छोटे से neuron की power अतनी ज़्यादा होती है कि उस neuron में आप 160 GB का data इखटा कर सकते हो neuron का काम बिलकुल laptop के जैसा होता है laptop के दो काम है data store करना और data को software के माध्यम से function में लेके आना इसी तरह से neuron का काम भी ऐसा ही है information को store करना और उसे बाद में function मिलाना तो इस उधारन से समझ में आया कि एक neuron एक laptop के बराबर है अगर एक laptop भी बहुत सारा data रख सकता है तो एक neuron भी ऐसा कर सकता है fortunately और coincidentally, surprisingly आपके दिमाग में 10,000 करोड neurons है यानि 10,000 करोड laptop के बराबर इस वक्त आपका दिमाग काम कर रहा है लेकिन अगर आप इसको इस तरह से लेते हैं कि अगर मैं आप से कुछ याद करने को कहूँ या data store करने को कहूँ तो एक laptop में कितना आ सकता है अगर मैं आपकी books की बात करूँ तो एक laptop में कितनी books आ सकती है एक laptop में अगर 5,000 books आ सकती है तो आपके दिमाग में 10,000 multiplied by 5,000 इतनी books आ सकती है अगर आपको पाँच किताबे भी याद नहीं है तो इसका मतलब आप अपने actual neuron capacity का बहुत ही कम इस्तमाल कर पा रहे हो laptop तो powerful है लेकिन उसकी power का इस्तमाल तभी होगा जब वो laptop चलाने वाला software engineer होगा जब वो laptop चलाने वाले को laptop यूज करना अच्छे से आता होगा अगर laptop चलाने वाले को laptop चलाना आता ही नहीं होगा तो कितना ही powerful laptop उसके काम नहीं आ सकता बिल्कुल ऐसे ही आपकी neuron capacity तो बहुत powerful है लेकिन क्या आप उसे इस्तमाल करना जानते हैं अगर नहीं जानते हैं, तो आपके इतने सारे लैपटॉप भी किसी काम के नहीं है, और जब इस दुनिया से जाएंगे, तो ये खाली ही रह जाएंगे, अगर इन्हें यूज करना सीखना है, तो आपको brain science सीखना पड़ेगा, you need to believe that your brain is strongest computer in the world, और दुनिया कहती है, seeing is believing, या आपको पढ़ाई और लाइफ में successful, powerful, strong, super personality बना सकता है, आगे वाले episodes में मैं आपको से कमा, I for imagination, Einstein कहते हैं, imagination is the most powerful thing in this world, knowledge से भी ज़्यादा powerful है, imagination, इंसानी दिमाग के सबसे powerful चीज़ है, imagination, imagination का मतलब होता है, किसी भी चीज़ का creative image बना पाना, अगर मैं कहता हूँ, aeroplane, तो आपके brain में, aeroplane वर्ट के साथ, aeroplane का picture भी आ जाएगा, that is imagination, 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 आपका कोई experienced picture भी हो सकता है, या आपका dream भी हो सकता है, ये बहुत ही powerful चीज़ है, आज से 500 years पहले, जानवर और इनसान एक जैसे ही थे, जानवर और इनसान जंगल में रहते थे, और दिन बर खाने की तलाश में घूमते रहते थे और शाम को वापस अपने जगे पर आत है, जंगली तुनिया से अलग है, हमने बहुत सारी सुविधाय बना ली है, और हम एक comfortable life जी रहे हैं, just because of this power of imagination, सोचिए, इंसान की सबसे powerful चीज़, imagination, जो जब scientist ने use की, तो आविशकार किये, जब engineers ने use की, तो बहुत बड़े-बड़े आकार बने हैं, जिसने भी इस्तमा उसका अगला लेटर है, S for sleep, सोना हमारे लिए क्यों जरूरी है, क्या आपको ने कभी सुचा है, हम क्यों सोते हैं, पूरे दिन की दिमाग की मशकत करने के बाद, पूरे दिन काम करने के बाद, हमारे ब्रेन को एक ऐसी position चाहिए होती है, जब वो अपने आपको recreate कर सके, reorganize क लोग सोचते हैं कि सोना अपने आप में एक relaxation है, और सोने से सारी क्रियाए बंद हो जाती है, तो हमारी बॉड़ी relax कर पाती है, ये कुछ हद तक तो सही है, लेकिन पूरी तरह से सच बात ये है, कि जब आप सोते हैं, आपको दिमाग नहीं सोता है, वो उस वक्त पे active होता ह असल में जब आप सोते हैं, तो आपका दिमाग reorganize करता है, पूरे दिन में आपने जितने भी तरह के memory प्रोड्यूस किये, इकटा किये, या आपने कोई भी चीज नई सीखी, ये सब information ब्रेन में इकटी हो जाती है, जब आप सोते हैं, तो वो ब्रेन उसको reorganize कर रहा होता है या आपका sleeping time, ब्रेन का reorganizing time भी है, हमें confusion इसलिए होते हैं, क्योंकि अक्सर आज बच्चे पढ़ाई में अच्छी तरह याद करने के लिए, या exam के अच्छी तयारी के लिए, पढ़ाई का time बढ़ाने के चक्कर में सोने का time घटा देते हैं, या तो देर रात तक पढ़ते हैं, या सोते ही नहीं है, पढ़ते ही रहते हैं, या टुकडो में सोते हैं, और ऐसा सब कुछ करने से उनके brain का reorganizing time डिस्टब हो जाता है, और memory permanent नहीं हो पाती, organized नहीं हो पाती, घर में अगर चीजे बिखरी हुई हो और उस सब को समेटने में सही जगे पर रखने पर, हर चीज को सही जगे पे रख पाएंगे, और ये भी याद रख पाएंगे कि कौँसी चीज कहां रखी हुई है, ऐसा ही brain के साथ information के समय होता है, informations brain में खट्टी हो जाती है, हमारे senses के थुरू receive होती है, और brain उन्हें पहले एक जगे पे खट्टी कर देता है, उसके बाद उ होता है, ताकि वो नई information receive ना करे, और पुरानी information को वो पहले अच्छी तरह जमा सके, पुराने जमाने में लोग बरपूर नीन लिया करते थे, और उनका दिमाग उनके कंट्रोल में रहता था, आज हम नीन नहीं ले पाते हैं, और आज नीन में डिस्टब हो गए हैं, कई बार तो बच्चे सोने को इस करते तो भी नहीं सो पाते हैं, ये सब आपके sleep का miss management है, sleep को सई तरीके से manage करने का simple तरीका है, 8 गंटे की परपूर नीन, 8 hour sleep, दिन में 24 गंटे होते हैं, 8 गंटे काम करना या पढ़ना, 8 गंटे leisure time होता है, जिसमें आपके hobbies को time देना है, family को time देना और 8 गंटे सोना, 16 गंटे में जो आपने information नीकटी की, वो 8 गंटे में organize तभी कर पाएगा brain जब आप 8 गंटे सो पाएगे, आज से एक habit डालिए कि पढ़ाई के लिए सोना कम नहीं करना है, बलकि exactly सही तरीके से परपूर time के लिए सोना है, और ये आपको अच्छी आ दूसरे principles इसी word में मौझूद है, R for ridiculous thinking, I for imagination, S for sleep management, M for mnemonics, A for association, S for science of belief, आई ये समझते हैं ये क्या है, अगर आप concentration को control करना चाहते हैं, तो आपको इन principles को समझना होगा, जो कि आपके brain का ही part है, और इने use करना होगा life में जब भी आप concentrate करना चाहें, R for ridiculous thinking, जो चीज़े अजीव होती है, निराली होती है, अनोखी होती है, unexpected होती है, हटके होती है, different होती है, या हास्यासपत होती है, हमारा दिमाग उन्हें जल्दी याद करता है, हमारा brain उन चीज़ों पर जल्दी ध्यान देता है, जो different होती है, मेले में गए 10 फिट का आदम होती है, क्योंका end हास्यासपत होता है, जिन चीज़ों में अजीव हो गरीब बात होती है, हमें जल्दी याद होती है, अगर कोई चीज़ अजीव हो जाए, तो आपको याद रहेगी, अगर आप किसी चीज़ को अजीव कर दें, तो भी याद रहेगी, अजीव करने के लि आपकी कोई memory बन ही नहीं सकती है अगर वो किसी ने किसी information से जुड़ी हुई ना हो तो लेकिन जोड़ना दो तरह से होता है एक होता है पका यानि strong तरीके से जोड़ना और दूसरा होता है कच्चा यानि के कमजोर तरीके से जोड़ना जब हम पढ़ाई करते हैं तो कभी इस बात पर ध्यान नहीं देते कि जो information हमारे brain में जा रही है ये associate जब हो रही है तो कैसी हो रही है strong या permanent या कमजोर यानि के weak अगर आप किसी table के top को सिर्फ किसी बड़ी weak गम से जोड़ देंगे तो वो top थोड़े दिन बाद उखड़ जाएगा लेकिन अगर आप किसी मजबूत agency से जोड़ेंगे तो वो top हमेशा उस पर चिप कर रहेगा बिल्कुल ऐसे ही इसी तरह से आप दो information को आपस में जोड़ने के लिए association principle को use कर सकते हैं आपके दिमाग में जितनी भी information अभी है वो already किसने किसी information से associated तो है लेकिन अगर आप deliberate, controlled, powerful association यूज़ करेंगे तो आपको पक्का और ज्यादा याद होगा इस तरह के association को इस्तमाल करने के लिए आपको imagination help करेगा यानि सबसे strong association होता है imagine या picture वाला association word to word कमजोर होता है और word to picture थोड़ा strong और picture to picture सबसे strong जब आप पढ़ाई करतें तो आप करतें word to word यानि एक शब्द से आपको दूसरा शब्द यादाता है यह सबसे कमजोर association है जब आपको इससे मिलते हैं तो क्या कहते हैं आपको कहीं देखा है पर नाम याद नहीं आ रहा है अगर ऐसा होता है तो ऐसा इसली हो रहा है क्योंकि उसका चेहरा एक picture है और नाम एक word है word weak memory होता है और picture strong memory होता है लेकिन जब हम कोई picture देखते हैं तो उसके सारे दृष्चे आपस में जुड़े होता है जब हम कहीं घूमने जाते हैं तो कोई चीज जहां रखी रहती है वो एक picture दूसरी picture से जुड़ी होई होने की वज़े से आपको वापस भी याद आती है आपको आप स्कूल के पिक्स आज भी दिमाग में याद आ जाते हैं क्योंकि उन्हें आपने पढ़ा नहीं था बलकि देखा था वो picture form में थे तो हम पढ़ाई में अगर association को use करें तो अगर हम words को पहले picture में बदलें फिर associate करें तो that will be a strong association आज जो method हम सीखने वाले हैं वो बहुत ही कमाल का method है और मेरे बसंदीदा methods में से एक है ये method आपको point वाले answer chronological order sequence में कोई answer है आपका या किसी particular number से कोई answer associate किया हुआ है आपने या आपको कोई theory है जिसको आपने point में convert करके याद करना है इस तरह की चीजों को आप असानी से याद कर सकते है popularly ये method कहलाता है rhyme method rhyme method जिसके अंदर कोई rhyming होती है art multiple intelligence होती है उसमें से intelligence होती है musical intelligence उसी का part है rhyming जो हमें memory को रोकने में associate करने में support करता है इसी लिए हमें poem या गाने theory या इस तरह का कोई part होता है simple आपका कोई lesson होता है उससे जल्दी और ज़्यादा याद होते है तो उस part को आज हम use करेंगे एक method को बनाने में और उस method को हम use करेंगे किसी भी answer को याद करने में जैसा कि मैंने बताया हमने बच्पन से rhyming सुनी है twinkle twinkle little star how I wonder what you are तो आपको अगर आज भी याद आ रहा है तो उसके पीछे आपकी musical intelligence है आपका rhyming है आए समझते हैं इस logic को हम कैसे एक brain science method बनाने में यूज़ कर सकते हैं और उस method को कैसे हम अपनी पढ़ाई में यूज़ कर सकते हैं Thank you आपका बनाने में यूज़ कर सकते हैं